Hello everyone, welcome to For Nurses Preparation YouTube channel. I am Neeraj Kumar Kaithal. आज का ये वीडियो paediatric सब्जेक्ट से है, जिसमें growth and development टॉपिक का anthropometry टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। anthropometry क्या है और इसमें किन-किन चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। Let's begin. Anthropometry शब्द का सिंपल यदि मतलब आप समझें तो इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को मापना, टू मेजर। अब किसे माप रहे हैं हम? न्यूबॉर्न बेबी यानी नवजात शिशु के बॉडी पार्ट्स की ग्रोथ को मेजर करते हैं। यानी पोमेंट्री एक ऐसा टूल है, ऐसा एक इक्विपमेंट है जिसकी मदद से हम किसी न्यूबॉर्न बेबी में ग्रोथ सही तरीके से हो रही है या नहीं, इस चीज़ का असेसमेंट करते हैं, मेजरमेंट करते हैं। anthropometry के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पैरामीटर जो है वेट। किसी भी नॉर्मल न्यूबॉर्न बेबी का जो वेट है वो ढाई से साढ़े तीन के जी के बीच होता है। 2.5 टू 3.5 KG is the normal birth weight. और अगर आपसे एवरेज बर्थ वेट पूछा जाए तो आप बताएंगे 2.8 केजीज। जन्म के बाद पहले सात दिनों में बच्चे के शरीर के कुल वजन का लगभग 10% वजन कम हो जाता है। इसका कम होना के पीछे जो रीज़न है वो ये माना जाता है कि बच्चा वुम्ब से निकलकर जब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में सर्वाइवल करने हेतु एडजस्टमेंट्स करता है तो इस कारण से ये वेट लॉस देखा जाता है। कई बार इमैच्योर किडनी के कारण बच्चे में पॉलीयूरिया कंडीशन देखी जाती है, जिसके कारण से भी 10% टोटल बॉडी वेट का वेट लॉस देखा जाता है। एग्जाम्पल की बात करें तो मान लीजिए बच्चे का जन्म के समय वजन था थ्री के जी और टेन परसेंट अगर इसका वेट लॉस होता है तो बच्चे में 300 ग्राम वजन कम होगा और एक्चुअल सात दिन बाद बच्चे का वजन 2.7 केजीज रह जाएगा। यहाँ पर इस बात को भी ध्यान रखिएगा, सात दिन तक बच्चे का ये दस परसेंट वेट लॉस जो हुआ है ये अगले तीन दिनों में यानी आठवें, नौवें और दसवें दिन में वापस ये 300 ग्राम्स या टेन परसेंट वेट बच्चा वापस गेन कर लेता है।
अब बात करते हैं बच्चे में वज़न किस रेट से डबल होता है, किस रेट से बढ़ता है। अगर पहले छः महीने की बात की जाए तो पहले छः महीने में हर हर दिन 20 से 30 ग्राम वज़न इस बच्चे का बढ़ता है। 20 टू 30 ग्राम्स पर डे की रेट से बच्चा शुरुआत के छः महीने तक वज़न गेन करता है। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से दो चीज़ें अक्सर पूछी जाती हैं। सबसे पहला कि बच्चे का वज़न जन्म के कुल वज़न का डबल कितने समय पर होता है, तो आप बताएंगे फाइव मंथ्स। अगर यहाँ पर सिक्स मंथ्स भी दिया हो ऑप्शन के अंदर तो आप फाइव मंथ्स को सही मानेंगे, और अगर फाइव मंथ्स ऑप्शन में ना नहीं हो तो फिर आप सिक्स मंथ्स को सही मान सकते हैं। बर्थ वेट का ट्रिपल होना ट्वेल्व मंथ की एज में देखा जाता है। बच्चा जब एक साल का हो जाता है तो उसका वज़न जन्म के समय के वज़न का लगभग तीन गुना हो जाता है। दो साल की उम्र पर बच्चे का वज़न चार गुना हो जाता है जन्म के वज़न का, तीन साल पर पाँच गुना, पाँच साल पर छः गुना, सात साल पर सात गुना और दस साल पर दस गुना वज़न देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम सेक, अ, अगले anthropometry मेजरमेंट की बात करेंगे, उसमें आता है लेंथ या हाइट। जब बच्चे की उम्र एक साल से कम उम्र होती है तो इसे हम इन्फेंट के नाम से जानते हैं और इन्फेंसी पीरियड में बच्चा अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता, स्टैंड अप नहीं रहता, यानी वो हमेशा लाइंग डाउन पोजीशन में रहता है, लेटा हुआ रहता है। और जब कोई बच्चा या पर्सन लेटा हुआ है और आप उसकी लंबाई को माप रहे हैं तो ये लेंथ मेजरमेंट कहलाती है। एक साल की उम्र के बाद बच्चा स्टैंड अप हो सकता है, खड़ा हो सकता है अपने पैरों पे। तो अगर आप एक साल से किसी ज़्यादा उम्र के बच्चे की हाइट को माप, लेंथ को माप रहे हैं तो ये हाइट मेजरमेंट कहलाता है। More than one years of age measurement is called height, it is taken in standing position. अब बात करते हैं जन्म के समय एक न्यूबॉर्न बेबी की कुल लंबाई कितनी होती है, तो आप बताएंगे पचास सेंटीमीटर। छः महीने की उम्र पर पैंसठ सेंटीमीटर इसकी लंबाई हो जाती है, यानी 2.5 सेंटीमीटर्स पर मंथ की रेट से बच्चा लेंथ को इंक्रीज करता है।
अगर 10 से 12 महीने की उम्र पर यानी एक साल के आसपास आपसे लंबाई पूछी जाए तो आप बताएंगे 75 सेंटीमीटर। दो साल पर बच्चा 87 सेंटीमीटर्स का हो जाता है, तीन साल पर 96 और चार साल पर 103 सेंटीमीटर अप्रॉक्स, जो कि एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट भी है। एग्ज़ाम में आपसे पूछा जा सकता है कि किस उम्र पर बच्चे का जो लेंथ है, लंबाई है, वो डबल हो जाती है, तो आप बताएंगे चार साल की उम्र पर। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बच्चे की जो हाइट है, लंबाई है, वो किस उम्र पर तीन गुना होती है, ट्रिपल होती है, तो आप बताएंगे तेरह साल की उम्र पर, जो कि लगभग डेढ़ सौ सेंटीमीटर होती है। वज़न तो छः महीने में डबल हो रहा था और लंबाई जो है चार साल पर डबल हो रही है। वज़न एक साल पर ट्रिपल हो रहा था जबकि लंबाई तेरह साल पर ट्रिपल हो रही है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इम्पॉर्टेंट है। एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो अक्सर एग्जाम्स में पूछा जा रहा है, लेंथ जब भी हम मेजर करते हैं यानी इन्फेंट की जब हम लंबाई मापते हैं तो उसके लिए इन्फेंटोमीटर नाम का इक्विपमेंट इस्तेमाल किया जाता है और एक साल से बड़े उम्र के बच्चों में हाइट मेजर की जाती है और इसके लिए स्टैंडियोमीटर इक्विपमेंट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं हेड सरकमफ्रेंस की। अगर किसी न्यूबॉर्न बेबी के सर का पूरा माप किया जाए, गोलाई में एक हिस्से से पूरे सर को घुमाकर नापा जाए फीते की सहायता से, तो इसे आप हेड सरकमफ्रेंस कहेंगे। जन्म के समय बच्चे का हेड सरकमफ्रेंस 33 से 35 सेंटीमीटर के बीच होता है। एवरेज यदि आपसे पूछा जाए तो ये होगा करीबन 34 सेंटीमीटर। इसके बाद अगले तीन महीने में, अगले तीन महीने तक बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस है वो दो सेंटीमीटर पर मंथ की रेट से ग्रो करता है। यानी अब आपसे पूछ लिया जाए कि तीन मंथ महीने पर बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस कितना होगा, तो आप कैलकुलेट करेंगे थर्टी फोर प्लस सिक्स यानी फोर्टी सेंटीमीटर्स। सिक्स मंथ्स में यदि बच्चे का हेड सरकमफ्रेंस आपसे पूछा जाए तो फोर्टी थ्री, एक साल पर फोर्टी फाइव, दो साल पर फोर्टी एट और तीस, तीन साल पर फोर्टी नाइन सेंटीमीटर। और याद रखिएगा लगभग तीन साल की उम्र आने पर बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस है इसके मैक्सिमम हेड सरकमफ्रेंस के लगभग नाइन्टी परसेंट को अचीव कर लेता है, क्योंकि तीन साल तक की उम्र तक बच्चे का जो ब्रेन है नब्बे परसेंट डेवलप हो चुका होता है। बारह साल की उम्र पर जो हेड सरकमफ्रेंस है वो करीबन बावन सेंटीमीटर होता है और इसे हम equal to head adult head circumference मानते हैं। यानी कि बारह साल के उम्र में बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस है वो मैक्सिमम होता है, ये अडल्ट हेड सरकमफ्रेंस माना जाता है। इससे ज़्यादा अब हेड सरकमफ्रेंस बढ़ने नहीं वाला है।
यहाँ पर दो टर्म्स अक्सर इस्तेमाल की जाती हैं, एग्जाम में प्रीवियसली पूछी भी गई हैं। सबसे पहला कि मैक्रोसिफेली क्या होता है। मैक्रोसिफेली वह कंडीशन है जिसमें बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस है नॉर्मल से ज़्यादा हो और इसका रीज़न जनरली हाइड्रोसिफेलस हो सकता है। हाइड्रोसिफेलस का मतलब है ब्रेन के वेंट्रिकल्स में सीएसएफ का एक्सेसिव सिक्रेशन और एक्यूमुलेशन, जिसकी वजह से ब्रेन में प्रेशर इंक्रीज हो, ब्रेन का साइज बढ़ जाए, ये हाइड्रोसिफेलस कंडीशन कहलाती है। इसके ऑपोजिट होता है माइक्रोसिफेली कंडीशन। इसमें बच्चे का जो हेड सरकमफ्रेंस है वो लगभग तीन स्टैंडर्ड डेविएशन से कम हो जाता है। अगर किसी बच्चे का हेड सरकमफ्रेंस, सर का परिमाप या परिधि का माप तीन स्टैंडर्ड डेविएशन से कम हो जाए तो ये माइक्रोसिफेली कहलाता है। और याद रखिएगा, ऑर्डिनल टेप नाम से जो डिवाइस आता है इसकी सहायता से हम बच्चे का हेड सरकमफ्रेंस मापते हैं। बच्चे के सर की जो परिधि है, गोलाई कितनी है, इसे मापने के लिए जिस फीते या टेप का इस्तेमाल हम करते हैं उसे ऑर्डिनल टेप कह, कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं चेस्ट सरकमफ्रेंस की। चेस्ट सरकमफ्रेंस जन्म के समय 31 से 33 सेंटीमीटर का होता है। अगर आप किसी न्यूबॉर्न बेबी के चेस्ट एरिया में निपल के जस्ट ऊपर फीते को रखकर इसकी परिधि मापते हैं तो वो 31 से 33 सेंटीमीटर होती है। और याद रखिएगा, जन्म के समय जो चेस्ट सरकमफ्रेंस होता है वो हेड सरकमफ्रेंस से कम होता है, यानी बच्चे के सर का जो साइज़ है उसके चेस्ट के साइज़ की तुलना में ज़्यादा होता है। और एक साल की उम्र पर हेड सरकमफ्रेंस और चेस्ट सरकमफ्रेंस दोनों ही बराबर हो जाते हैं। इस क्वेश्चन को प्रीवियसली पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। एक साल की उम्र के बाद बच्चे का जो सीना है, चेस्ट वाला हिस्सा है, वो सर की तुलना में बढ़ने लगता है। तो we can say chest circumference is more than head circumference after one year of age. Next हम बात करते हैं mid upper arm circumference. Mid upper arm circumference को शॉर्ट में आप एम यू ए सी के नाम से भी जानते हैं और इसकी सहायता से हम यंग चिल्ड्रंस के न्यूट्रिशन का स्टेटस क्या है इस चीज़ को मेजर करते हैं। बच्चा कहीं माल नरिश्ड तो नहीं है, इस चीज़ को यदि पता लगाना है तो उसके अपर आर्म के, अपर आर्म का परिधि मापा जाता है, सरकमफ्रेंस मापा जाता है। इसे ही हम मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, शाकिर टेप नामक इक्विपमेंट की सहायता से हम मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस को मापते हैं।
नॉर्सेट एग्ज़ाम में इमेज बेस्ड क्वेश्चन में इसे प्रीवियसली पूछा गया है। शाकिर टेप कैसा दिखता है इसे आप ज़रूर देख लें। सिंपली ये एक फीते की तरह की स्ट्रक्चर होती है जिसमें रेड, येलो और ग्रीन तीन कलर्स होते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि नॉर्मल जो मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस होता है वो कितना होता है, तो आप बताएंगे 11.5 से 13.5 सेंटीमीटर्स। इस साकिर टेप के अंदर तीन जोन्स होते हैं, रेड, येलो, ग्रीन। अगर बच्चे की जो अपर आर्म की परिधि है वो 12 सेंटीमीटर, साढ़े बारह सेंटीमीटर से कम आती है तो ये मेजरमेंट रेड कलर एरिया में शो होगा और ऐसे बच्चे सीवियरली एक्यूट मालनरिश्ड माने जाते हैं, इन्हें तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट करने की आवश्यकता होती है। अगर बच्चे का mid upper circumference yellow area में आ रहा है, 12.5 से 13.5 के बीच में आ रहा है, तो इस बच्चे को अच्छा न्यूट्रिशन देना और इनके पेरेंट्स को एजुकेट करने की आवश्यकता होती है। इन्हें घर भेजा जा सकता है, इन्हें हॉस्पिटलाइज करने की आवश्यकता नहीं है। अगर साकी टेप में मेजरमेंट 13.5 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो ये ग्रीन एरिया में शो होगा और इसका मतलब है बच्चा हेल्दी है, नॉर्मल है, इसे किसी भी प्रकार की ट्रीटमेंट की आवश्यकता नहीं है। अब हम बात करते हैं upper and lower body segment की। Upper and lower body segment का रेशियो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। हमारा जो अपर बॉडी सेगमेंट है उसमें क्राउन रम्प लेंथ को इंक्लूड किया जाता है जो कि 32 सेंटीमीटर मानी जाती है। हमारा जो अपर बॉडी सेगमेंट है उसमें हम क्राउन से लेकर सिम्फाइसिस प्यूबिस एंटीरियर साइड में और पोस्टीरियर साइड में देखें तो हेड से लेकर कॉक्सिस एरिया तक का जो माप है ये हमारी अपर बॉडी मानी जाती है। देखिए एक बार फिर से समझिए, ये किसी पर्सन की बॉडी है, इसको आप दो हिस्सों में तोड़ दीजिए। ये ऊपर वाला जो हिस्सा है इसे आप अपर बॉडी सरफेस के नाम से जानेंगे, अपर बॉडी सेगमेंट के नाम से जानेंगे और इसमें क्राउन से लेकर यानी हेड वाले पार्ट से लेकर अगर आप आगे से माप रहे हैं तो सिम्फाइसिस बोन तक, और अगर पीछे पोस्टीरियर सरफेस तक आप देख रहे हैं तो क्राउन से लेके कॉक्सिस तक वाला बॉडी पार्ट आएगा। और इसकी अगर लंबाई की कुल बात की जाए तो ये 32 सेंटीमीटर होती है। तो याद रखिएगा अपर बॉडी सेगमेंट को आप सी आर एल बोल सकते हैं, क्राउन रम्प लेंथ बोल सकते हैं और ये 32 सेंटीमीटर होती है। इसके बाद हम बात करते हैं लोअर बॉडी सेगमेंट। अब इस इस पूरे पर्सन में ये जो लोअर हिस्सा है, इसके जो पैर वाला हिस्सा है, इसे लोअर बॉडी सेगमेंट के नाम से जाना जाता है और ये लगभग 18 सेंटीमीटर की स्ट्रक्चर होती है at the time of birth. Lower body segment को कैलकुलेट करने के लिए आप क्राउन हील लेंथ में से क्राउन लंप लेंथ को माइनस कर देते हैं। क्राउन हील का क्या मतलब है? क्राउन का मतलब है सिर से लेकर, हील का मतलब होता है पैरों की एड़ी। तो सर से लेकर पैरों तक की जो बच्चे की कुल लंबाई है वो जन्म के समय 50 सेंटीमीटर होती है, हमने इसको पढ़ा था अभी। और इसकी जो क्राउन रंप लेंथ है जिसे हमने अभी डिस्कस किया, C R L upper body segment, वो 32 बताई थी हमने आपको अभी। अगर 50 से 32 को माइनस करेंगे तो आएगा 18 सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं किसी भी न्यूबॉर्न बेबी में लोअर बॉडी सेगमेंट जो है उसे कैलकुलेट करने के लिए क्राउन हील लेंथ यानी टोटल लेंथ जो कि 50 सेंटीमीटर है उसमें से क्राउन रंप लेंथ यानी अपर बॉडी की लेंथ जो कि 32 सेंटीमीटर है उसे माइनस कर दिया जाएगा और आने वाली जो वैल्यू है वो लोअर बॉडी सेगमेंट कहलाएगी। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट बात है कि अपर बॉडी सेगमेंट और लोअर बॉडी सेगमेंट का रेशियो कितना होता है। जन्म के समय यदि बात की जाए तो upper body segment one is to eight, one, sorry, one point eight से लेकर, अ, वन होता है। One point eight is to one is the ratio of U B S L B S at birth. तीन साल की उम्र में one point three is to one और सात साल की उम्र में ये वन इज टू वन हो जाता है, जो कि एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। याद रखिएगा, सात साल की उम्र होने पर बच्चे का यू बी एस और एल बी एस का रेशो वन इज टू वन हो जाता है। और अडल्ट की बात की जाए तो आप अपने आप को देखिए, आपके पैरों की जो लंबाई है आपके अपर बॉडी की जो लंबाई है उससे लगभग ज़्यादा है, दुगनी है। तो हम कह सकते हैं upper body segment lower body segment का रेशियो अडल्ट में वन इज टू टू के आसपास होता है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you so much everyone for watching this complete video. Paediatrics से anthropometry काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस वीडियो में हमने कोशिश की है सभी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ को कवर करने की। होपफुली अपकमिंग एग्जाम में आपके लिए वीडियो बेनिफिशियल हो सकता है। थैंक्स।